नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का आरपे टेक्निकल इस्टडी यूटोब चैनल में तो दोस्तो आज किस वीडियो में अपने बात करेंगे ट्रांसफार्मर के 20 मोस्ट इंपर्टेंट क्यूशन जो कि सभी एक्जाम्स के लिए बहुत इंपर्टेंट है तो वीडियो क्या ग्याद करने के लिए नो लोड परिक्षन किया जाता है तो दोस्तो इसका राइटांसर क्या होगा फटापट से कमेंट करके बताईए तो दोस्तो इसका राइटांसर हो जाएगा एव भी दोनो अर्थार्थ मैगनेटाइजिंग करने के लिए नो लोड परिक्षन किय आजाता है, correct answer क्या हो जाएगा, option number C, अगला question, अगला question दिर रखा निमिलिक में से, किसे गठाने के लिए किसी transformer के core को laminated किया जाता है, option दिर रखा eddy current loss को, hysteresis loss को, C दिर रखा copper loss को, D दिर रखा iron loss को, तो किसे गठाने के लिए core को laminated किया जाता है, important question है, तो दोस्तों इसका right answer हो जाएगा, eddy current loss को, correct answer क्या हो जाएगा, option number E, अगला question, दोस्तों अगला question दिर रखा किसी transformer में, बिर्दर का क्या function है, बिर्दर का क्या function है, option दिर रखा, जब 2A, IU, transformer में, प्रवेश करती है, तब नमी के प्रवा को रोकना, B दिर रखा है, transformer के तेल को filter करना, C दिर cooling, IU के लिए, oxygen उपलबद कराना, तो transformer में, बिर्दर का क्या काम होता है, important question है, इसका right answer हो जाएगा, जब 2A, IU, transformer में, प्रवेश करती है, तब नमी के प्रवा को रोकने का काम होता है, बिर्दर का, किसका काम होता है, बिर्दर का, तो right answer हो जाएगा, option number E, अगला question, अगला question option दरका, transformer के चुम्ब के फ्रेम में, होने वाले, hysteresis नुकसान, खालिस्तान पर नेरवर करता है, option दरका, इस्तेमाल चुम्ब के सामगरी के, hysteresis पास का, छेतर फल, बिर्दर का, कोर की मात्रा, सी दरका, पलक्स का, गनताव, बिर्दर का, उप्रोक्ति सभी, तो right answer क्या होगा तो दोस्तो चुम्ब के फ्रेम में, होने वाले, hysteresis, नुकसान, किस पर नेरवर करता है, फलक्स के, गनताव पर भी करता है, कोर की मात्रा पर भी करता हुए, इस्तेमाल चुम्ब के सामगरी के, hysteresis, पास के, छेतर फल, भी करता है, तो इसके right answer क्या होगा, option number D, अगला क्यू अगला क्यूशन दरका, ट्रांस्पार्मर पर ओपन सर्किट परिक्षन, प्राप्त करने के लिए, क्या आएजित किया जाता है, option A दरका, रिशाव बाद आए, B दरका, ओमिक खानी, C दरका, कोर आनी, D दरका, कोर आनी, तो right answer क्या होगा, तो दोस्तों इसके right answer होजाएगा, कोर लोस, correct answer क्या होजाएगा, option number D, अगला क्यूशन, अगला क्यूशन दरका, बुकोल्ज रिले, खालिस्तान रखा जाता है, अगला क्यूशन, अगला क्यूशन दरका, वितरन ट्रांसफार्मर के सभी आका, के लिए, आम तोर पर खालिस्तान उप्योग करने के लिए बहतर है, option दरका, सादा चादरी, स्टिल टेंक, B दरका, ट्यूब्ड टेंक, C दरका, नालिदार टेंक, D दरका, रेडियेटर टेंक, तो right answer क्या होगा, तो दोस्तों इसका right answer होजाएगा, ट्यूब टेंक, correct answer क्य के लिए, परत क्यों कोट की जाती है, option दरका, गुंजन को कम करने के लिए, B दरका, लेमिनेशन के बीच, आसन जन प्राप्त करने के लिए, C दरका, एक दूसरे के खिलाप, लेमिनेशन को अलग करने के लिए, D दरका, लेमिनेशन की जंग को रोकने के लिए, तो transformer core के लेमिनेशन को inamel परत को कोट की जाती है, important question है तो दोस्तों इसका right answer हो जाएगा एक दूसरे के खिलाप lamination को अलगी करने के लिए inamel परत्त द्वारा कोट की जाती है correct answer क्या हो जाएगा option number c अगला question अगला question द्रका transformer में चुम्ब किये प्रवा का मारक है तो ट्रांसफार्मर में चुम्ब के प्रवा का मारक क्या है important question है इसका right answer हो जाएगा option number d अगला question दोस्तों अगला question द्रकाड शेल टाइप ट्रांसफार्मर में चुम्ब के पतो की संक्या होती है एक दो पांच या दस तो right answer क्या होगा cell टाइप ट्रांसफार्मर में चुम्ब के पतो की संक्या कितनी होती है right answer हो जाएगा option number b दो correct answer क्या होगा option b अगला question दोस्तों अगला question द्रकाड एक isolation transformer में primary से secondary trans का अनुपात खालिस्तान होता एक अनुपात दो दो अनुपात एक एक अनुपात एक या दो अनुपात दो तो एक isolation transformer में primary वा secondary में trans का अनुपात क्या होता important question है तो दोस्तों इसका right answer हो जाएगा एक अनुपात एक correct answer क्या होगा option number c अगला question द्रकाड अगर किसी transformer के primary को DC supply के साथ जोड़ा जाता है तो क्या होगा option द्रकाड ट्रकाड ट्रकार कम समता के साथ काम करेगा भी द्रकाड ट्रकार ट्रकार के operation पर आसर नहीं पड़ेगा द्रकाड ट्रकार में धुआ निकलने लगेगा और जलने लगेगा तो important question है तो दोस्तों इसका right answer हो जाएगा option number D transformer से दुआल निकलने लगेगा और जलने लग जाएगा तो right answer हो जाएगा option number D हमे अगला कुश्टन है all और नंत्रकार गयेगा function अगला क्युश्टन द्रकाड ड्रकाँ ऑप और स्टेप डाउन ट्रांसस्पार्मर दोनों में primary फ्लक्स हमेशा secondary फलक्स खालिस्तान होता है choice निद्रक्त है के से कम के बराबर, या तो ये या भी, तो राइट अंसर क्या होगा? तो दूस्तो, STEP UP, STEP DOWN, ट्रान्सपार्मर्स, दोनों में primary flux हमेशा secondary flux के बराबर होता है, correct अंसर क्या हो जाएगा? Option नमबर C, अगला क्यूशन अगला क्यूशन दरखा, एक ट्रांसफार्मर की क्रोड में परवा इसको भोतिक रूप से विस्तारित करता है और परत्यावर्ती चुम्ब के छेतर परवाओ के साथ जोड़ा थोड़ा संकुचित करता है इस परवाओ को खालिस्तान के रूप में जाना जाता है क्या का आ जाता है इस परवाओ को चु गुंब या चेतर परभाओ के साथ थोड़ा संकोचीत करता है तो इस परभाओ को क्या का जाता है important question है तो इसका right answer होजाईगा चुंब की वीरुपन का जाता है क्या का जाता है चुंब की वीरुपन अगला question अगला question ध्रगा निमलिक्ट में से कौनसा परणामित्रों का नियमित परिक्षन नहीं है इन में से ट्रांसफार्मरों का नियमित परिक्षन कौनसा नहीं है ओप्सन इद्रके क्रोड रोधन ओल्टता परिक्षन बीद्रके परतिवादा परिक्षन सीद्रके रेडियो व्यतिकरन परिक्षन डी दरहका निरंतरता परिक्षन तो इन में से ट्रांसपार्मर का नियमित परिक्षन कोन सा नहीं है important question है तो दोस्तो इसका right answer होज़ाइगा radio वेतिकरन परिक्षन नहीं है correct answer क्या होगा option C अगला question दोस्तो अगला question दरहका परिणामित्तर की लिए स्वासी में प्रियुक्त रसाइन खालिस्तान गुणवता वाला होना चाहिए ओप्शन इद्रका वायू को आर्दरता परदान करना बीद्रका एर परिणामितर तेल का सीथलाने सीद्रका आवसोसी आर्दरता डीद्रका आईनी करत वायी राइट आंसर क्या होगा तो दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आवसोसी आर्दरता करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा ओप्शन नंबर सी अगला क्यूशन द्रका एक ट्रांसपार्मर की प्रेरित परति किरिया किस पर निर्वर करती है उप्शन इद्रका विद्धुत परवावन बल परे बी द्रका चुंग के मोटर बल परे C द्रका रिशाव परवा परे D द्रका मुख्य परवा परे तो राइट आंसर क्या होगा तो दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रिशाव परवा correct answer क्या होगा option number C अगला question अगला question देराख है transformer तेल खालिस्तान से मुक्त होना चाहिए गंद से, गेंस से, गंदक से या नमी से तो transformer तेल किस से मुक्त होना चाहिए important question है इसका right answer हो जाएगा नमी से मुक्त होना चाहिए correct answer क्या हो जाएगा option number D अगला क्यूशन दोस्तों अगला क्यूशन दे रखा transform और किसके सिद्धानत पर काम करता है तो option दे रखा mutual inductance, B दे रखा sell up induction है C दे रखा विदूत इस्तेतिक प्रभाव, D दे रखा ताप प्रभाव तो ट्रांसफार्मर किस सिद्धानत पर काम करता है इसका राइट आंसर हो जाएगा mutual inductance पर किसी दान पर काम करता है mutual inductance पर अगला क्यूशन अगला क्यूशन दरका transformer सक्क्रिय मोड में मूल हाने को किस रूप में दरसाए जाता है ओप्सन इदरका सरंकला परती रोध बीदरका सरंकला अधिश्टापन सीधरका संट परती रोध डिदरका संट अधिश्टापन तो transformer सक्क्रिय मोड में मूल आने को किस रूप में दरसाथा है इमपोर्टेंट प्यूसीन आए इसका राइट आंसर हो जाएगा संट परती रोकुर्ष किया हो जाएगगा ओप्सन नम्बर C तो दोस्तो इस वीडियो में हया वीडियो पसंद आया है टो लाइक कर दीजेव अपने दोस्तों को share दीजे जिस दोस्तों ने भी अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है वो सभी दोस्ते एक बार चैनल को subscribe भी कर लिजे साथ में all notification बेल को वेवन कर लिजे जिससे के आगे के सभी notification आपको मिल सके थेंक्यू